आज दे इस समागम दे विच कॉंग्रेस पार्टी दे सारे ही लीडर से बान ते वरकर साथियो। मैं थोड़ा दिल दियां गहरा हियां चूँ। कॉंग्रेस पार्टी दा और शिरिमती सोनिया गांधी और राहुल गांधी जी दा और थोड़े सारें दा आफ़ दा सिर्च को आके कॉंग्रेस पार्टी दे परवार दा तनवाद करदा हैं कि आज जड़ा तुसी मेंनों परदान बनाके कॉंग्रेस परवार दा मुखी ते ऐजे परदान उलीके हैं मैं थोड़ा तै दिलों तनवादी हैं खास करके मैं उन्हा लीडर से बाना दा तनवादी हैं जड़े पहली ते दूजी कतार दे विच वैसे ता सारें दा ही बैठे ने साड़े सीनियर आगू से बान जिना ने आव दी जिन्दगी लाके जिन्दगी लाके इस कॉंग्रेस पार्टी नों खड़ा किता कई परवार ऐसे बैठे ने जिन्दगी आव दे जान दी कॉर्बानी ला देती इस कॉंग्रेस पार्टी दे लई अमन शान्ती दे लई मेरे अरगे नमाने नताने ओना दा जिन्दगी पर देन नी दे सकदे और मैं आस करदाएं इना तमाम ओना लीडर से बाना तो मेरे पिता समानने कुछ मेरे वड़े प्रामा समानने कि ओना ले समय दे विच सानु सेद देके सानु अपना शीरवा देके आप दे गल ना लाके सानु रखनगे और सानु ओ तरीका ते सलीखा सखों दे रेंगे कि कॉंग्रेस पार्टी ते कॉंग्रेस पार्टी दे वर्करानू किस तरह मजबूत करने है तो यह मैं अमीद करना है मेरे लीडर से बाना तो कि दोस्तों कॉंग्रेस पार्टी कोई स्यासी दल नहीं है ठीक है समय दी तब्दीली दे नाल समय दी तब्दीली दे नाल आजकल समय ऐसा आ गया है 21 सदी चसी परवेश कर चुके हैं कि यह स्यासी दल नहीं है कॉंग्रेस पार्टी 500 साल पुरानी पार्टी कॉंग्रेस पार्टी एक सोच है कॉंग्रेस पार्टी एक वचार है और सोचते वचार कदे खतम नहीं हो सकते यह मेरा मन्न है और मैंनु लगदा तुसी भी सब लोगे इसकालना सहमत होंगे इना चुनौतियां इना चुनौतियां ते जित प्रापत कर लए सानौ अपने आपच असी जिनने लोगे थे बैठे हैं मैंनु आपने आपच तिन डी फॉलो करने पहनगे दिसिप्लन डेडिकेशन डायलोग सब तो महत्तब पूरण गाला है आज अगर असी दुबारा फेर कॉंग्रेस पार्टी नू मजबूति देवाल लखे जाना चौने ना केवल कॉंग्रेस पार्टी नू चाहे कोई कारोबारी होए चाहे कोई बिजनसमेन होए कोई व्यक्ती होए जिस व्यक्ती दे अंदर डिसिप्लन नहीं है जिस पार्टी दे अंदर डिसिप्लन नहीं है जिस कारोबाद दे अंदर डिसिप्लन नहीं है ओ वद्फुल नहीं सकता तो एस करके मैं क्या कि तिन डीज लेडे सादू आप दे जीवन दे वेच अपनाओने पहनगे अगर असी काम जाबी वलवदना चौने है दूसरा डीज डेडिकेशन कि किन्नी थोड़े चे डेडिकेशन है किन्नी लगन है किन्नी लगन दे नाल तुसी आवदा कम समाल दे बेशक को कोई भी किता है सो अगर किसे भी कम दे वेच डेडिकेशन आजाए ता मैंनू लगदा है कि ओस कम नूँ काम जाब होन तो कोई रोक नहीं सकेगा ते तीजा में क्या डायलॉग डायलॉग तो मतलब है थोडे विचार तो हडी गल आम जनता दी गल लोका दी गल कॉंगरेस कारय करता दी गल कॉंगरेस ता जड़ा चंडा फड़ के चौंग जखड़ा ओ गरीव यक्ती जड़ा हमेशा कॉंगरेस पार्टी दी उच्छी सोचास्ते लड़ाई लड़दा है काम ना करदा है औरे ना डायलॉग ओनू पुछके ते आपस वेचे मेल मलाके सब लोग आंदा एनी कि अगर राजावडिंग परदेश कांग्रस कमेटी दा मुखिया है ते ओ किसे ना डायलॉग ना करे ओ आप दे मनमर्जीदी रणनीती बनावे और अगर मैं आप दे मनमर्जीदी रणनीत भी बना मांगा ता मेरा ख्याल फिर असी काम जाबी वलवद नहीं सकांगे एहे ना केवल ना केवल पार्टी चैए जे फेक्टी भी किसे ने चलोनी है ता औरे च भी अगर तुसी आप दे तमाम साथिया ना बैठके डायलॉग ते एक टीम वर्क कठे हो के चलन दी जड़ कलपना करोंगे ता मैंनू लगदा है तुसी काम जाबी वल वज सक दियों एस तेंडी मलके डिसिप्लान डेडिकेशन डायलॉग देनाल असी एक नवेकली कॉंग्रस दी होंद रखनी चौने नवेकली कॉंग्रस कोई वक्रा काम नहीं एना चीजा नू अपड़ाना चौन या थे थोड़ी गल्बाद दे रहा ही यासी कॉंग्रस पार्टी नू अगे लेके जाना चौने दोस्तों मैंनू आज तनवाद करनना से क्या गया है मैं थो नू सारा गड़ी दियो उस कहानी वाल दसना चौना एक जड़ी अपने आप दे वेचे खोंसला दिन दिए अंग्रेज हुकमरान सरकार दे अंदर साड़ी एक सिख रैजमेट होया कर दी सी सारा गड़ी दी दास्ता मैंनू लगदा तुसी सबने ओ जड़ी फिलम आई सी ओरे राही सुनी होनी है कि ओ एकी लोग सारा गड़ी एक टावर सी गा बचाले दो के लिया दे बचाले ए मेरा ख्याल ठारा सो स्तान में दी गाल लाए ते अफगानियाने कभीले आले आने ओ जड़ा टावर सी ओ शीशे दे रही हलाकि डिस्टेंस कोई जादे नहीं सी दोआट के लिया दा लेकिन आपस वेच सनेहा देन वास्ते जा ताल में लास्ते हो ओ टावर दी महत्ता सी जित्थे सिक रेजिमेंट दे ओ इकी लोग जिना दे हवदार इशर सिंगा गवाई क रहे सन ते जिदो अफगानिया ने गलकरी अफगानिया ने केई पी पहला अपा टावर ते हमला करिये जे टावर अपा एननू टे टेरी कर लेया तब फिर समझो असी एनना के लिया ते फते हासल कर लांगे क्योंकि अगर इस नेहा देनगे ते ओरे नाल उननू बैक अप बिलेगा ते फिर होर जेड़ी उनना दी आर्मी जा फोर सो थे पहुंचेगी सो जिदो उनने हमला की था अफगानिया ने ते कभी ले आले आने ते ओ सिख क्योंकि पंजाब पंजाबी ते पंजाबियत अंख और गैरतमन्द लोग ने ए मर सक देने लेकिन ना पच सक देने ना हर सक देने ते ओना ने हवलदार इश्यर सिंग्धी अगवाई दे विच उन्ना 21 लोगा ने एत्या आस कहँदा है मैं नी कहँदा है कि खताबां कहँदी याने कि 600 लोकानों मार गे राया ते अंतम समय तक अंतम समय तक लड़दे रहे सो ना ने सोचया सी कि जल्दी ये ना ते फते पालांगे ते कब जा कर लांगे एन्नेच मगरों बैक अप मिले आते होर जड़ी साड़ी आर्मी ओ लड़दे लड़दे शहीद होगे हजारा उदारने है मेरे साथी हो मैं आज इस मंझ तो एक हैना चौण है कि अखीर ले दम तक तक्हीर ले दम तक असी लोग लड़ांगे इस पार्टी क्योंकि ये पार्टी बहुत विशाल पार्टी है रे विच हजारा लोगांदा लखा लोगांदा खूल पसीदा लगया है जिनाने अब यह शहादता दे के इनू सेर्जे ऑन्ध मेत deben कि इसकी लाइए टो आसी अंतम समय तक लड़दे रवांगे जिमें करतार सिंख सर अबा ने क्या सी करतार सिंग सर अबाजी नो जिनो फांसी ते चड़ों लगे तो उनने क्या कि तुसी छोटी उमर है थोड़ी तुसी रेमदी अपील कर सकते हो थोड़ी फांसी जेड़ी है उस सजाच तब्दील हो सकती है तुसी देश चड़ के चले जाओ लेकिन करतार सिंग सराबा ने हुकमराना नो क्या कि मैंनू जल्दी फांसी दे फंदे ते चड़ाओ मैं जल्दी मरना चोना है ते दबारा एक वार फेर चनम लेके मैं आवदे देश आस्ते शहीद होना चोना है करतार सिंग सराबा हरा दी ये सतर्ती दे उना वार्सा दी सोच सी पगसिंग हुरांदी सो बहुता कोज ना कहनदा होया मैं अंत्वेच दबारा फेर कॉंग्रस पार्टी दा राहुल गांदी जी सोनिया जी दा हरी शौदरी जी हुरांदा ते मेरे तमामे लीडर सेबाना दाते तोहड़ा आज दा ये बहुत सादा प्रोग्राम रख्या गया सी क्योंकि साड़ी हुने हुने पार्टी दे अंदर सानु फत्वा नहीं मिले आ और असी ये सोचिया कि एक सादगी दी प्रंप्रा सानु पहुनी चाही दिये और उस तो बाद असी आम लोगानु साड़े उना साथियानु जेड़े जेड़े सानु प्यार कर दे उना दे कोले जा जाके उना नु मिलन दा उप्राला करांगे दोबारा फेर दिल दियां गहराहियां चों थोड़ा सारे अंदा बहुत बहुत तन्वाग ते अंत्वे चोस मेरे गुरु ने जो क्या है देय शिवावर मोहे एहें शुबकर मनते कब हूँ ना तरूं ना तरूं हर सोजब जाए लरूं निस्चे करे अपनी चीत करूं जैहि करें